नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे एक मोस्ट अवेटेड वीडियो के बारे में। बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं विद इन टू डेज से, तो देखिएगा। पहले तो मैं बता देता हूं, जितने भी बिगिनर्स मार्केट में आए हैं या फिर आ रहे हैं उनकी लर्निंग पे फोकस होना चाहिए। बहुत सारे टर्म्स होते हैं, लाइक बोनस शेयर होता है, स्प्लिट होता है स्टॉक, राइट इशू होता है, डिविडेंड होता है, पी रेशियो होते हैं, वैल्यूएशन होते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं मार्केट में जो आपको नहीं पता है। ये कुछ बेसिक पॉइंट होते हैं जो आपको पता होने चाहिए। जैसे कि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर इतना ये क्यों पचास परसेंट का फॉल क्यों आ गया स्टॉक में। बहुत ज़्यादा कमेंट और बहुत ज़्यादा ईमेल आने के बाद ये वीडियो आ रहा है, पूरी डिटेल बात करेंगे। बात है IRCON INTERNATIONAL के बारे में। तो आपको पता है कि IRCON INTERNATIONAL, आपको पता है कि मैंने आपको हमेशा बताया कि ये लॉन्ग टर्म का स्टॉक है, it will take time to boom. अभी मैं बिजनेस के पैरामीटर भी बताऊंगा, किस तरीके का स्टॉक के पास वैल्यूएशन है और किस तरीके के वैल्यूएशन आने वाले चाहिए टाइम में मिलने चाहिए, सब डिस्कस करेंगे। बोनस का फायदा क्या हुआ है, सब डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। सबसे पहले देखिएगा, आपको बीस मई को bonus share one is to one क्या हुआ है, मिल गया है। अभी मतलब बहुत लोगों के अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ होगा, लेकिन आपको पता है कि इससे पहले ये अपडेट बता दी गई थी कि आ, बोनस इश्यू होगा, ये मैंने आपको बताया था, और बोनस का ऐलान हुआ था तो उसी के बाद स्टॉक में मूवमेंट भी देखने को मिला था। यानी कि आप देखिएगा, अगर आपके पास नब्बे रुपए पर आपके पास एक शेयर था, तो अगर आ गया स्टॉक क्या हो गया, पैंतालीस रुपए या पचास रुपए पे आ गया है, तो अब आपके पास क्या हो जाएंगे, दो शेयर हो जाएंगे। तो स्टॉक इस तरीके से जब बोनस अनाउंस होता है तो उसी तरीके से प्राइस भी क्या हो जाते हैं, फैक्टर इन हो जाते हैं। इसका बेनिफिट भी क्या होता है ये भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो अब आ, कुछ भी फॉल नहीं आया है। पहले तो जितने लोग ये पूछ रहे क्वेश्चन पूछ रहे थे कि सर पचास परसेंट स्टॉक क्यों गिर गया, ऐसा क्या हो गया सर बताइए, तो कोई भी कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। ये एक बिल्कुल स्ट्रैटेजिक वे में आपका बोनस इशू आपको वो हुआ है, अनाउंस हुआ है, और जिसके बेसिस पे आपको स्टॉक में एडजस्टमेंट देखने को मिल रहा है, स्टॉक के प्राइस में एडजस्टमेंट देखने को मिल रहा है, और जल्दी आपके पास अगर जो शेयर होंगे वो डबल हो जाएंगे इस प्राइस पे। अब ये क्यों किया जाता है, इसका बेनिफिट क्या होता है? देखिएगा, एक तो स्टॉक का प्राइस कम हो जाता है, इससे कई सारे अदर भी बेनिफिट रहते हैं, लेकिन स्टॉक का प्राइस कम होने से स्टॉक थोड़ा अट्रैक्टिव लगने लगता है। अब इसमें थोड़ा सा ज़्यादा वॉल्यूम्स आते हुए देखने को मिलेंगे, और जब वॉल्यूम्स आएंगे तो धीरे धीरे स्टॉक में अगर ग्रोथ आती है तो बढ़िया कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन इंप्रूव होती है। तो इस चीज़ को समझिएगा कि देखिएगा, सौ रुपए का स्टॉक आप एक बार लेने में सोचोगे, लेकिन जब वो पचास रुपए का होता है तो आप सोचते हो कि ये सस्ता हो गया है, और then यहाँ पे वॉल्यूम आना शुरू हो जाते हैं। लेकिन इसमें भी आपको बिजनेस के फंडामेंटल को जज करना चाहिए। तो अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, लगातार प्रॉफिट दे रही है, इंप्रूवमेंट भी आपको देखने को मिल रहा है, ना केवल आपके पर्टिकुलर रेवेन्यू में बल्कि आपके टोटल इनकम में भी।
तो काफी बढ़िया देखिएगा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अगर आप बात करेंगे तो ये स्टॉक मैं लॉन्ग टर्म के लिए क्यों बोलता हूं, हमेशा मैं लॉन्ग टर्म के लिए क्यों बोलता हूं, क्योंकि अभी आपको देखिए इंफ्रा में थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है। आपको पता है लेबर की डिमांड क्या हो रही है, लेबर की शॉर्टेज है, डिमांड ज़्यादा है और उस तरीके से लेबर ड्यू टू रिस्ट्रिक्शंस और लॉकडाउन नहीं मिलने पा रहा है, तो थोड़ा टाइम लेगा स्टॉक, टाइम लेगा, अपना टाइम पे आपको वैल्यूएशन देगा। सबसे बढ़िया लॉन्ग टर्म जर्नी में आपको चार परसेंट का डिविडेंड यील्ड देता है, यानी कि अगर स्टॉक का प्राइस में ज़्यादा चेंजेस ना भी हो तो आपको आराम से साढ़े चार परसेंट का डिविडेंड यील्ड मिल जाता है। वेल एंड गुड है। और स्टॉक देखिएगा अंडर वैल्यूड है, आपको अगर आप देखेंगे अंडर वैल्यूड स्टॉक है और जो इसके पीयर्स हैं उसके कंपैरिजन में देखिएगा स्टॉक अभी कुछ भी परफॉर्म नहीं कर रहा है और उस तरीके से जब परफॉर्मेंस आएगी तो आपको डिफरेंट लेवल देखने को मिलेंगे। फोरकास्ट रेटिंग क्या है, हंड्रेड परसेंट, यानी कि लॉन्ग टर्म के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छा स्टॉक है। It will take time, मैं फिर से बोल रहा हूं, स्लो मूव होगा, टाइम लेगा, लेकिन जब वैल्यूएशन देगा तो आपका पोर्टफोलियो में सबसे बढ़िया पसंदीदा ये स्टॉक आने वाले टाइम में बढ़ सकता है। ऐसा क्यों कह रहे हैं? इंप्रूवमेंट देखिए दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस रेवेन्यू अप हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहां पर नेट प्रॉफिट भी अप हो रहे हैं, तो कॉन्टिन्यूअसली ग्रोथ भी है, मोमेंटम भी है, डिविडेंड भी दे रहे हैं, बोनस भी दे दिया है। तो ये सब चीज़ें क्या होती है, कंपनी की ग्रोथ में एक बढ़िया वे ले जाती है, एक डायरेक्शन देती हैं। साथ ही साथ अगर आप बात करेंगे जो पीयर्स हैं तो पीयर्स में आप देखिए लर्सन एंड टूब्रो जो कि one of the diamond stock है नौ सौ के लेवल पे हमारा। अभी रिसेंटली भी मैंने कहा है कि जब भी ये स्टॉक गिरे तो आप इसमें भी एस I P करिए। तो इस पर्टिकुलर बिजनेस की यानी कि इस डोमेन की कंपनी है, तो अगर इसका आधा, इसका पच्चीस परसेंट भी परफॉर्म करती है तो बिजनेस बहुत है। और अभी हाल फिलहाल में मैंने आपको दिखाया था इनको बहुत बड़े बड़े ऑर्डर भी मिले हैं, ऑर्डर बुक अच्छी है, बट अभी इंप्लीमेंटेशन नहीं आया, अभी एग्जीक्यूशन नहीं आया। Execution implementation quarter on quarter basis पे आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी है कि ये सेक्टर काफ़ी अच्छा है, अगर ये बढ़िया तरीके से परफॉर्म करते हैं तो वैल्यूएशन आपको अच्छे देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप बात करेंगे तो रिटर्न अभी ज़्यादा नहीं बना के दिए, जैसे कि मैंने बताया कि स्टॉक भागा नहीं है, चला नहीं है एकदम भी। आपको पता है स्लो मूविंग स्टॉक है, रेलवे के जितने भी स्टॉक है तो अभी देखिएगा स्लो मूव में, चाहे रेल टेल की बात कर लें, चाहे आप I R F C की बात कर लें, चाहे आप इरकॉन की बात कर लें, या फिर आप बात कर लेते हैं अपने आर वी एन एल की, तो ये स्टॉक वैल्यूएशन काफ़ी हाई रखते हैं लेकिन अभी भागे नहीं है, बट टाइम लेंगे। तो IRCON INTERNATIONAL में अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक देखिएगा, अगर यहाँ पे देखेंगे तो इसका ज़्यादा लो भी आपको नहीं देखने को मिलेगा, ऊपर अगर हाई देखेंगे तो हाई भी ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से एडजस्टमेंट है। जैसे जैसे आने वाले टाइम में अगर ये साठ का लेवल तोड़ता है, साठ का लेवल अगर ब्रेकआउट करता है तो इसमें अच्छा मूव आते हुए देखने को मिल सकता है, लेकिन वो डिपेंड करेगा किस तरीके से ग्रोथ है, किस तरीके से पोटेंशियल है। तो अब वीडियो के अंत में बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास स्टॉक रखे हैं, वेट करिए, जिस इंटेंशन से लिए थे लॉन्ग टर्म के लिए, one year, two year, three year point of view के लिए वेट करिए, आप प्रॉफिट में रहेंगे, पोर्टफोलियो भी आपका अच्छा रहेगा। जितने लोग सोच रहे हैं स्टॉक लेने में, तो नीचे के लेवल पे एस I P करिए। एस I P मैं क्यों कहता हूँ, या फिर इंस्टॉलमेंट में share लीजिए, एक बार में बल्क बाय नहीं लीजिए कि पचास रुपए पे आया अब ये फिर से नब्बे रुपए पे चला जाएगा, अरे ये पचास परसेंट का फॉल आ चुका है, ये कुछ भी नहीं आया, प्राइस पूरी तरीके से फैक्टर इन हो गए हैं, बल्कि प्राइस आपको थोड़ा सा बढ़े हुए, ढाई रुपए बढ़े हुए दिख रहे हैं, ये ढाई तीन रुपए बढ़े हुए आपको प्राइस दिख रहे हैं, ये आपको पोर्टफोलियो में आपको दिख रहा होगा। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए कहते हैं लॉन्ग टर्म का व्यू है तो स्टॉक में बने रहिए, आराम से आपको बेनिफिट होगा। काफ़ी बढ़िया तरीके से मैंने पैरामीटर भी बताए। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.